हेडो स्टुदेंज, अब यूटान, अल गूट, ओके, स्टाथ करें आज उपना, क्लास सेके, मैं अच्छा, ना कौन से चेप्टर चल रहा है, चेप्टर शिक्स, तो इससे पहले वाले, तो क्लास में अपने क्या किया था, लेकिन लेक्ट की अपने, अनली टाइम में, किन- अन्सपैं, ठीक है, फूटस्पैं और क्यूबिट, ओके, इन चीजोगा है, यूज करके, आप एक तो को यूज क करके, किसी भी थिंग की कि लेंध भर या उसकी ब्रैथ को मेजर किया था था, ओके, लेकिन उससे क्या होता था, मेजर्मेंट अलग अलग परसर्ट तो परस स्टेनडर यूइट क्या-कया है आज हम वह सिखेंगे ऑगे और उनके बारेने की क्या है बहुत सारी है जैसे आपके चेप्टर में तुई है लेकिन मैं आपको ट्री कर वा लोगी हूं जब सबसे पर्स्ट में सेंटिमेटर यानि कि छोटी चीजे हो गया जैसे आपके पैंसिल हो गया इरेजर हो गया शाफ्टर हो गया या फिर आपके बुग नॉट बुग जो स्मॉल ठींग्स है उनको मेजर करने के लिए हम किसका यूज करते हैं सेंटिमीटर का देलें सेंटिमीटर से बड़ा होता हैँ मीटर मीटर यानि कि हम अपने किसी ऐइन को कम डूंड साि्टेंस कि यानि कि कि हमारे क्वार्ड diskut अपरे हैं से मारे मेंरे में गेट है इसके लिए हम किसकी चिंप करते हैं कि मेंडर का के हम चीज़ और परक्राइक किलो मिटले नीडर मुंसले डिस्टेंस के लिए यूर साथ लिए क्या दिस्टेंस है कि यह कि तुछ अग्यज़ किलो में बुछन पुछन के आपके लिएक बादि इस सब्सके दूशन कर दें EDCU della宇न खरते है किलो में हम इडिस locis चोटी चीजों के लिए हम use करेंगे, small things के लिए centimeter, then कुछ बड़ा बड़े के लिए meter and distance, ठीक है, बहुत जादा distance हो, उसको मेशर करने के लिए हम kilometer का use करेंगे, अब यह usage एक तूसरे से related है, ठीक है, वो कैसे, देखेंगे, सबसे पहले का आपको इसको बतातों कि लिए हम centimeter के cm, centimeter, meter को m से and kilometer को km से, जैनि की पार-पार नों पड़ा पड़ा यह spellings name नहीं लिखेंगे, अम सी जासा लिखेंगे, हम इस centimeter पता नहीं लिखेंगे cm, meter के लिखेंगे m, and kilometer के लिखेंगे, इसके लिखेंगे, k, okay, now, मैं आप करेंगे, centimeter, first of all, one meter, कित है, क्या है, one meter, अब one meter में कितने cm हो ते, one meter होता है, अपना, तो one meter में कितने cm हो ते, बिटा, hundred cm, one meter में कितने cm होगे, hundred cm, hundred cm, then उसके पार-प, one kilometer, अब one kilometer में यह पता है, किसे मिटर हो गए 1,000 clear 1 meter is equal to 1 meter is equal to 100 centimeter and 1 kilometer is equal to 1000 meter अब क्या है कि 1 meter is equal to 100 centimeter and 1 kilometer is equal to 1000 meter अब क्या है कि for example मैं आपको कह दूँ कि बीटा यह आपके पास water bottle है यह क्या है water bottle है आप मुझे में इसकी length कितनी है क्या बताइए इस वैसे तो में इसकी capacity find out रहते है वो liquid के लिए हो आप बाग में पढ़ेगे फिल्हां मैं उसकी length कुछ तो उसके लिए हम किसका use करते है scales का यह scale है हमारे पास तो हमने scale कैसे लगाया है इसके bottom से और यह ना अब हमने देखा कि कितना है ठीक है one से start करेंगे रहा हम सो हमने यहां से लगाया हमने देखा लास्ट में जाके क्या रहा है nine five nine five five पर आ रहा है याने कि इसकी length कितनी हो गई nine centimeter okay कितनी है nine point five centimeter ठीक है centimeter से जोटा होता है millimeter बड़को आप कि में आप फिर confused हो जाओगे इतना कुछ अगर आप इस तीनों को इलानु कर रहा है तो ना किसी आपर फोटल की length करें कम कितनी है nine point five seven okay then मैं आपके सामने यहां एक line draw कर रही हूं क्या draw की मैं देखिए एक line draw की ठीक है line मैंने यहां नाम दिया इसको a दी क्या नाम देखिए आप मुझे इसकी length find दीजेगे कितनी लंडी line मैंने यहां draw की है तो उसके लिए आप सबके पास scales है आपकी जुबैटरी box में सबके भी लेगे नहीं है तो आपको लेगे आना है परचेश करते हैं okay सो अब हम इसकी let's find out करेंगे तो हम किसका use करेंगे scale का use करेंगे ठीक है हमने scale को यहां किया तो देखो कितना है आपर आ गये 14 cm कितना cm आ गया यहां तक 14 cm हो गया अब हम यहां से इसको दोबारा से लगा के रहें कितनी लंबी लाइन है यह 17 cm कितनी लंबी लाइन है यह 17 cm इतना समझने आया आप से भी को clear है okay next है हमाने पास कि मैं आपको कहूं पिटा 5 meter आपको इसको convert करना है बदलना है change करना है इसमें centimeter इसमें बदलना है आपको centimeter में बदलना है 5 meter है 5 meter को आपको cm में बदलना है जब हमारे पास यह questions आंगे वहाँ हम क्या करेंगे ठीक है 1 meter, किकने cm होते है, 100 cm, 1 meter में किकने cm होते है, 100 cm, तो 5 meter में किकने cm होगे, 100 x 5, अब 100 को 5 से multiply करोगे, तो क्या ऐगा, 5 0 सा 0, 5 0 सा 0, 5 बंजा, 5, 500 cm, यानि कि 5 meter में किकने cm होए, 500 cm, अगर यहां, मैं किकने cm, किकने हो जाएंगे, 600 cm, 9 meter, 900 cm, 2 meter, तो क्या हो जाएंगे, 200 cm, यानि कि, इतना भी आपको meter भी आपा होगा, 1 0, 2 0, 3 0, 4 0, 5 0, 6 0, कितना भी हो, आप उसको कितने से multiply कर देंगे, 100 से multiply कर देंगे, तो हमारे पास cm आजाएंगे, किकने, तो इतना सब को समझ में आया, अच्छे से, क्या क्या किया हो जाएंगे, कि cm को हम cm से और करते हैं, meter को m से, km को के अच्छे, उसके बाद हमने पड़ा कि 1 meter में कितने cm होते हैं, 100 cm, 1 km में कितने meter होंगे, 1000 meter, ओकी, फिर अगर हमारे पास एक question put up होता है, क्या, कि आपते ही कि 5 meter में कितने cm होगे, पर नहीं, सो वहां हमें पता है, 1 meter में 100 cm होती हैं, तो हम 5 को 100 से, बढ़ए करते हैं, हमारे पास हमारा answer आजाएगा 500 cm, ऐसे ही चाहिए, इसने भी meter दी हुए हूँ, हम उनको 100 से, बढ़ए करते हैं, तो हमारे पाप cm में आजाए, 2 हैं तो 200 cm, 3 है तो 300, 4 है तो 400 cm, 5 है तो 500 600 600 cm ओकी? चलियर का समस्ष में आया? तो आपको यह अच्छे से revise करना आना है और इसको लिक लिक के देखना है यह आपको कोश्ण अपने आपकोश्ण पतक करना की 5 मेटर कोश्ण की साटी मेटर बरवाना है ठीक है? अपने आपको करकर के देखना है मैं आच्छेजिस की प्रक्षिस करें, ओके बिटा, तभी आपको या आए आच्छेजिस, ओके, बाबाई